सांसद आपको बता दें कि ओवैसी पर ही गोली चलने की घटना से यूपी का ही चुनावी पारा अब गर्मा गया है और ओवैसी समेत ही उनकी पार्टी को बीजेपी की लखनऊ से लेकर दिल्ली की सरकार तक को घेरने का मौका मिल गया है। आज ओवैसी खुद इस मुद्दे को लोकसभा में उठाएँगे। वहीं पुलिस ने ही फायरिंग करने वाले दोनों आरोपियों सचिन और शुभम को ही पकड़ लिया है। ओवैसी की पार्टी के सदन में ही आपको बता दें कि सांसद ने भी अपने अध्यक्ष पर हुए हमले की घटना को गंभीर बताते हुए इसे लोकसभा में उठाया। औरंगाबाद से सांसद सैयद इम्तियाज जलील ने कहा है कि ओवैसी साहब की कार पर गोलीबारी की गई है और इससे पहले उनके आवास पर ही हमला किया गया था, वो सुरक्षित है। हमारे राजनीतिक और वैचारिक मतभेद हो सकते हैं, लेकिन इस तरह की हरकत ठीक नहीं है। जो भी दोषी है उन पर कार्रवाई होनी चाहिए। कल ओवैसी यूपी के मेरठ में डोर टू डोर कैंपेन कर अपना प्रचार खत्म कर दिल्ली की ओर लौट रहे थे। ओवैसी का काफिला दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे के रास्ते चल रहा था। करीब 45 मिनट बाद ओवैसी के काफिले पर फायरिंग हुई। फायरिंग की घटना का सीसीटीवी फुटेज भी सामने आ चुका है। उत्तर प्रदेश समेत उत्तराखंड और अन्य राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव में अब कुछ ही दिन बाकी हैं। राजनीतिक दलों के तमाम दिग्गज नेताओं समेत अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी चुनाव प्रचार में उतरे हैं। पीएम मोदी आज एक बार फिर से ही पश्चिम उत्तर प्रदेश के ही पाँच जिलों की जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को वर्चुअल रैली से ही संबोधित करेंगे। आपको बताते चले कि इससे पहले सीएम आपको बता दें कि इससे पहले सीएम ने भी वहाँ पे प्रचार किया था और पीएम मोदी ने ही इकतीस जनवरी को यूपी के ही पश्चिम उत्तर प्रदेश के पाँच जिलों को वर्चुअल रैली से ही संबोधित किया। और इस बार जो जिले इसमें शामिल है वो मेरठ, गाजियाबाद, अलीगढ़, हापुड़ और नोएडा है। इस दौरान मोदी पाँच जिलों की तेईस विधानसभा सीटों की जनता से जुड़ेंगे, जिसमें फिजिकल रूप से ही करीब एक लाख लोगों के शामिल होने की उम्मीद है। तो वहीं वर्चुअल इंगेजमेंट को लेकर भी इसके करीब 20 लाख लोग जुड़ सकेंगे। और जानकारी के मुताबिक पीएम मोदी अपने संबोधन को Facebook, यूट्यूब, Twitter समेत अन्य प्लेटफॉर्म के जरिए भी मतदाताओं तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। और इसके साथ ही 31 जनवरी को पश्चिम यूपी के शामली, सहारनपुर और मुजफ्फरनगर, नोएडा और बागपत जिले के ही 21 विधानसभा क्षेत्रों की वर्चुअल रैली हुई थी। यूपी के विधानसभा चुनाव की तारीखों के नजदीक आते ही यूपी में ताबड़तोड़ प्रचार का जिम्मा गृह मंत्री अमित शाह ने अपने कंधों पर ले लिया है। कल उन्होंने उत्तर प्रदेश के अनूप शहर में ही एक जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने दावा करते हुए कहा कि 2022 में दो तिहाई बहुमत के साथ यूपी में अगले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बनने वाले हैं। सपा प्रमुख अखिलेश यादव पर वार करते हुए अमित शाह ने कहा कि वो लोगों के बीच में जाते नहीं हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और हाल ही में उन्होंने जयंत चौधरी को अपने बगल में बिठाया था। सरकार तो बननी ही है नहीं और जयंत बाबू के मन में है कि सरकार बनेगी तो अखिलेश उनकी सुनेंगे। अरे जयंत बाबू किस मुकाबले में हो जो अपने चाचा जी और पिताजी की नहीं सुनते, वो आपकी क्या सुनेगा। सपा की सरकार बन गई तो जयंत जी चले जाएंगे और अगले दिन आजम खान वापस आएंगे। उन्होंने कहा कि पश्चिम यूपी माफियाओं से परेशान है। मैं पूछना चाहता हूं कि पश्चिमी यूपी में ही आज किसी भी माफिया की हिम्मत है क्या कि किसी बहन बेटी को परेशान कर सके। पिछले पांच सालों में माफियाओं का पलायन हो चुका है। उन्होंने कहा कि माफिया या तो जेल में है या पलायन कर चुके हैं या अखिलेश यादव की उम्मीदवारों की सूची में है। अमित शाह ने कहा कि माफियाओं को उल्टा करके सीधा करने का काम हमारे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किया है। पूरे प्रदेश में ही बीस माफ कीजिए दो हजार करोड़ से ही ज्यादा मूल्य की भूमि में ये माफिया हड़प कर बैठे थे। और मैं बहन जी और अखिलेश बाबू से पूछना चाहता हूं कि इसमें आपकी मिली भगत थी या नहीं। अतीक अहमद को किसने सिर पर चढ़ाया था और आजम खान को किसने गोद में बिठाया था। थोड़ी गलती हो गई तो ये लखनऊ के ही सचिवालय में दिखाई पड़ेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि सपा बसपा ने ही 10 साल तक सोनिया मनमोहन सरकार का समर्थन किया था और आपने जिस सरकार को समर्थन किया उसने यूपी को क्या दिया। पंजाब में विधानसभा चुनाव से पहले सीएम चरणजीत सिंह चन्नी के भतीजे भूपिंदर सिंह हनी को ही ईडी ने गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि भूपिंदर सिंह हनी को ही अवैध बालू खनन केस में ही जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में गिरफ्तार किया गया है। ये गिरफ्तारी देर रात उनसे करीब आठ घंटे हुई पूछताछ के बाद जालंधर से हुई है। आपको बता दें कि चन्नी के भतीजे भूपिंदर सिंह हनी के घर पर करीब दो हफ्ते पहले ईडी ने छापेमारी भी की थी और हनी के दो सहयोगियों के ठिकानों पर भी छापे पड़े थे और तीनों के घर से ही बरामद कैश के बारे में ईडी पूछताछ करना चाहती है। और बता दें आपको ये भी कि छापेमारी में हनी के घर से ही करीब सात दशमलव नौ करोड़ रुपए कैश मिला था। वहीं हनी के सहयोगी संदीप कुमार के ठिकाने से ही दो करोड़ रुपए मिले। भूपिंदर सिंह हनी और उनके सहयोगियों पर आरोप है कि फर्जी कंपनियां बनाकर मनी लॉन्ड्रिंग की गई और उन पर बालू के अवैध खनन में भी शामिल होने के आरोप लगाए गए हैं। वहीं ईडी ने खुलासा किया था कि भूपिंदर सिंह हनी और कुदरत दीप सिंह और संदीप कुमार को ही प्राइवेट लिमिटेड के ही निर्देशक थे और इस कंपनी को ही साल 2018 में बनाया गया था और यह काम कुदरत दीप सिंह के खिलाफ अवैध खनन मामले में ही एफआईआर दर्ज होने से छह महीने बाद किया गया था।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ही गुरुवार को अपनी सरकार के कामकाज का रिपोर्ट कार्ड पेश किया, तो वहीं दूसरी तरफ विपक्षी आम आदमी पार्टी ने योगी सरकार की तरफ से ही पेश रिपोर्ट कार्ड पर सवाल खड़े कर दिए हैं। सीएम योगी ने कहा कि सरकार पांच साल का कार्यकाल पूरा कर रही है। जब पांच साल पहले चुनाव हो रहे थे तब हमने कुछ संकल्प लिए थे और उसी दिशा में पिछले पांच सालों में जो कुछ किया है उसकी रिपोर्ट देने में यहां आया हूं। और यूपी के ही सीएम ने कहा कि पांच में से तीन साल निर्विघ्न रूप से ही बेहतरी की और हम नियंत्रण बढ़ते रहे, लेकिन आगे के दो वर्ष कोरोना महामारी हमारे लिए जीवन और जीविका दोनों के लिए चुनौती बनकर आई थी। भारत में इस महामारी से निपटने के लिए जो प्रयास किए और उसकी पूरे विश्व से सहारा सराहना हुई और उस, आज उसी का ही परिणाम है कि देश की सबसे बड़ी आबादी वाला राज्य कोविड प्रबंधन से सबसे बेहतरीन काम किया और आज शत प्रतिशत आबादी को पहली डोज मिल गई है, सत्तर प्रतिशत से ज्यादा ने दूसरी डोज ले ली है। और सीएम योगी ने यह भी कहा कि पांच साल में भाजपा ने अपने संकल्पों के हिस, माफ कीजिए हिसाब से ही, उन्होंने कहा कि हिसाब से ही काम किया और दो साल से ही कोरोना एक चुनौती बनी हुई और पांच साल पहले जनता से जो वादे किए वो सब पूरे किए और यूपी में ही बड़ी आबादी का टीकाकरण हो चुका है। सत्तर साल में जो काम नहीं हुआ वो पांच साल में किया और पांच साल के कार्यकाल में मील के पत्थर गड़े हैं और देश में सबसे ज्यादा कोरोना के टेस्ट यूपी में हुए हैं। कोरोना में ही आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में पाँच सौ इक्यावन से ज्यादा ऑक्सीजन प्लांट स्थापित हुए, ऐसा उनका कहना है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि थर्ड वेव को हम पूरी तरह से नियंत्रित कर चुके हैं। भारत दुनिया के लिए कोविड प्रबंधन की नजीर बना और उत्तर प्रदेश उस मॉडल में ही अग्रणी रहा। और यूपी सीएम ने आगे ये भी कहा कि जो माफिया और पेशेवर अपराधी खतरा थे उन पर नकेल कसी और बीएसपी की सरकार में ही तीन सौ चौसठ दंगे पांच साल में हुए और सपा सरकार में बड़े-बड़े दंगे सात सौ के करीब हुए। दो हज़ार सत्रह से अब तक दंगा और कोई आतंकी घटना नहीं। हमने हर जरूरी जगह पर एटीएस सेंटर स्थापित करने का काम किया। उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर अखिलेश यादव लगातार प्रचार में जुटे हैं। उनके साथ आरएलडी चीफ जयंत चौधरी भी चुनावी प्रचार में नजर आ रहे हैं। कल एक बार फिर से दोनों नेताओं ने संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जिसमें अखिलेश यादव ने एक बार फिर से कहा कि बीजेपी के पास कोई मॉडल नहीं है, वो सिर्फ समाजवादी पार्टी के मॉडल पर ही वाहवाही लूट रहे हैं। अखिलेश ने कहा कि इस बार बुल और बुलडोजर का उत्तर प्रदेश में ही कोई पता नहीं लगेगा। उन्होंने ये भी कहा कि मुख्यमंत्री जी को भारतीय जनता पार्टी ने ही पैदल कर दिया और किसने नहीं देखा कि दिल्ली वाले चार पहिया गाड़ी में जा रहे थे और इन्हें पैदल चलाया गया।
इस बार बाबा मुख्यमंत्री नहीं बनने जा रहे हैं। हम दो नौजवान वो हैं जिन्हें विरासत में किसानों की लड़ाई मिली है। उन्हें दुख इस बात का है कि हम दोनों मिलकर उनका सुपड़ा साफ कर रहे हैं। और इसके साथ ही अखिलेश यादव ने कहा कि बुलंदशहर की घटना पूरे उत्तर प्रदेश को चिंतित कर रही है और भाजपा बार-बार कह रही है कि कानून व्यवस्था सबसे आगे है। आपके जिले में जो घटना हुई हो हाथरस की याद दिला रही है और बुलंदशहर के अपराधी अभी भी घूम रहे हैं। सीएम योगी के गर्मी उतारने वाले बयान पर अखिलेश यादव ने कहा कि मुख्यमंत्री की भाषा बदली है, पता नहीं क्यों बदल रही है। पहले चरण में जो लोगों ने हवा चलाई है, मुख्यमंत्री को समझ नहीं आ रहा कि मुख्यमंत्री कॉन्फ्रेंस के हैं कि जो ठंडा कर देंगे। और इसके साथ ही ये लोग कह रहे हैं कि गर्मी उतार देंगे, हम गर्मी नहीं भर्ती खोलेंगे। वहीं उत्तर प्रदेश के कैबिनेट मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह जानलेवा हमले की कोशिश हुई है और सिद्धार्थनाथ कल प्रयागराज पहुंचे थे और जहां से ही उन्हें बीजेपी ने उम्मीदवार बनाया है। सिंह को ही आज नामांकन भरना था और हमले का आरोपी जहर और ब्लेड लेकर ही आया हुआ था और इसके साथ ही जिसे कार्यकर्ताओं और सुरक्षा कर्मियों ने पकड़ लिया है। सिद्धार्थनाथ सिंह इलाहाबाद पश्चिम से ही भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार हैं। जब वो नामांकन भरने जा रहे थे तभी यह हादसा हुआ। बता दें आपको कि सिद्धार्थनाथ सिंह पूर्व पीएम लाल बहादुर शास्त्री के ही नाती हैं। इसे माहौल खराब करने की कोशिश और बड़ी साजिश बताया जा रहा है।